हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए laptop के साथ। जी हाँ, आज हम लेके आए हैं lenovo का Ideapad Flex 5। जी हाँ, जो 14 इंचेस में आता है, Touch Screen के अंदर है, Ryzen 5 में 7000 सीरीज में है। हमारे काफी व्यूअर्स की डिमांड थी कि आप Ryzen के अंदर जो फ्लेक्स में आ रहा है lenovo उसकी वीडियो बनाने के लिए, तो आज हम आपके लिए यही laptop लेके आए हैं। आज हम इस laptop को अनबॉक्स करेंगे, इसका बैक पैनल भी आपको ओपन करके दिखाएंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, ये laptop हमें मिला है दिल्ली के अंदर lenovo एक्सक्लूसिव स्टोर है करोल बाग में, वहां से। ये laptop अनबॉक्स होने के बाद lenovo एक्सक्लूसिव स्टोर के थ्रू ही कंपनी के पास वापस चला जाएगा। और जिन दोस्तों ने हमारा Laptop Master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं उनसे यही कहना चाहूंगा, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाली नई नई वीडियोस, नए नए laptop की वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और हाँ, अगर आपने lenovo का laptop लेना है तो जहां से हमें ये laptop मिला है करोल बाग दिल्ली से, आप वहां पे एक बार रेट जरूर पूछिएगा। और हमने कुछ एक्सक्लूसिव स्टोर lenovo के उनकी डिटेल्स हमने नीचे दे रखी है, जो आपको नीचे दिखाई दे जाएगी, तो वहां पे भी आप कंफर्म कर सकते हैं कॉल करके, वहां पे आपको काफी अच्छे प्राइसेस मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं laptop को अनबॉक्स। तो दोस्तों laptop हमने अनबॉक्स कर लिया है कि जैसे कि हम हर बॉक्स में देखते हैं पावर कोड होती है laptop के लिए, सेकेंड अडेप्टर है। अगर हम इसका अडेप्टर देखेंगे तो 65 वॉट का पावर अडेप्टर है, 65 वॉट का, और राउंड टिप आती है, उसी में टाइप सी नहीं है, ये याद रखिएगा। ये इसके साथ Touch Screen पे हमेशा आपको पेन मिलेगा, डिजिटल पेन, नॉर्मल पेन नहीं होता, सिर्फ ये laptop इस Touch Screen पे ही काम करता है। और ये है हमारा laptop. देखिए अगर मैं वेट की बात करूं तो इसका वेट अप्रोक्सीमेटली 1.55 केजी का है। जी हाँ, 14 इंचेस है, Touch Screen के साथ ये laptop है। अगर मैं कलर की बात करूं तो आर्कटिक ग्रे कलर का laptop है। अगर बिल्ड क्वालिटी हम देखते हैं इसकी, मेटल बॉडी में ये आपको laptop मिलता है। इसको एक बार ओपन करके देखते हैं, एक हाथ से ओपन होता है या नहीं होता है। एक हाथ से ओपन नहीं होगा ये, हमें इसके लिए दोनों हाथ यूज करने पड़ेंगे। अगर मैं बैक साइड देखूं तो आपको वेंटिलेशन दिखाई देगा, यहाँ पे आपको रबड़ ग्रिप दिखाई देगी जो आपके laptop को आपके स्मूथ सरफेस से थोड़ा सा एयर में रखती है वेंटिलेशन के लिए। अगर मैं स्लीकनेस की बात करूं तो देखिए बहुत ज्यादा कुछ नया आपको देखने को नहीं मिलेगा, जैसा कि अभी तक हम पहले भी देखते आ रहे हैं। देखिए इससे बहुत ज्यादा स्लीक हम जा भी नहीं सकते, ऑलरेडी बहुत स्लीक laptop है, बहुत लाइट वेट laptop है, बहुत ज्यादा डिफ्रेंशिएट नहीं है। हाँ, प्रोसेसर जरूर 7000 सीरीज है जो हम पहले 5000 या 3000 देखते थे। हाँ, इन फ्यूचर में 8000 भी लॉन्च होने वाला है, जो हमें पता चला है AMD 8000 लॉन्च करने वाला है। और हो सकता है जब तक आपके पास ये वीडियो आए जब तक हो भी गया हो, लेकिन अभी जो मार्केट में चल रहा है लेटेस्ट वो आपका 7000 सीरीज ही है। तो दोस्तों हम इसके पोर्ट्स देखते हैं, उसके बाद laptop को बूटअप करेंगे और देखेंगे laptop की कॉन्फ़िगरेशन। अगर हम laptop के राइट साइड में देखेंगे तो हमें चार पोर्ट्स देखने को मिलते हैं। जो सबसे पहला पोर्ट है वो है आपका चार्जिंग के लिए, laptop को चार्ज करने के लिए है। दूसरा मिलता है HDMI 1.4 आपके प्रोजेक्टर और एलईडी टीवी कनेक्ट करने के लिए। फिर आपको मिलता है एक USB type C 10 Gbps 3.2 Gen 2 के साथ, और एक आपको मिलता है 3.5 mm का Audio jack headphone mic connect करने के लिए। और अगर हम laptop की लेफ़्ट साइड की बात करेंगे तो सबसे पहले आपको दो यूएसबी दिखाई देते हैं। एक यूएसबी आपको मिलता है 5 Gbps 3.2 Gen 1 जिसमें हमेशा पावर ऑन रहती है आपकी, और दूसरा है, दूसरा भी सेम है, बस उसमें पावर ऑन नहीं होगी यूएसबी 5 Gbps 3.2 Gen 1। फिर आपको मिलता है एक SD कार्ड रीडर और साथ में आपको दिखाई देता है पावर बटन। laptop को स्टार्ट करने के लिए जो बटन है वो आपको lenovo ने साइड में दे रखा है।
तो आइए दोस्तों देखते हैं laptop की कॉन्फ़िगरेशन क्या है। बात करेंगे प्रोसेसर की तो देखिए इसमें आपको मिलता है AMD Ryzen 5 7530U with Radeon graphics. जी हाँ, Ryzen 5 के अंदर 7000 सीरीज है जो फिलहाल की डेट में लेटेस्ट है। अगर हम बेस स्पीड की बात करेंगे तो 2 गीगाहर्ट्ज है और टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ ये प्रोसेसर आता है। अगर टर्बो बूस्ट होके ये जाएगा 4.5 गीगाहर्ट्ज तक। कोर की बात करेंगे तो 6 कोर का प्रोसेसर है और लॉजिकल प्रोसेसर आपको मिलेंगे 12। तो दोस्तों आप ना परेशान मत होइएगा क्योंकि हमारे पास काफी क्वेरीज आती हैं कि जी आप ये कहते हैं कि Ryzen 5 7000 सीरीज जो है वो आपके Intel i5 12 और 13 जनरेशन के इक्विवेलेंट होता है, लेकिन उसमें 10 कोर्स होते हैं, 8 कोर्स होते हैं। तो मैं अपनी हर वीडियो में ये क्लियर करता हूँ कि जो उसमें 10 कोर या 8 या 12 कोर हैं वो सारे परफॉर्मेंस कोर्स नहीं होते हैं। कभी भी आप उसके लॉजिकल प्रोसेसर चेक करिएगा, हमेशा लॉजिकल प्रोसेसर जो होते हैं वो आपके कोर्स के डबल होते हैं। तो कभी आपको अगर 12 कोर दिखाई दे रहा होगा, लॉजिकल प्रोसेसर आपको फिर भी 16 दिखाई दे रहे होंगे। तो इसीलिए उसमें क्या होता है, पी कोर एफिशिएंट कोर अलग अलग होते हैं, जबकि amd में हमेशा सिर्फ पी कोर आते हैं, परफॉर्मेंस कोर, यानी इसमें 6 कोर हैं तो 6 के 6 परफॉर्मेंस कोर हैं। और अगर हम नैनोमीटर की भी बात करेंगे तो Intel अभी भी मोस्टली अपने सारे laptop में 10 नैनोमीटर दे रहा है जितने भी प्रोसेसर आ रहे हैं, और AMD Ryzen अपनी 5000, ये Ryzen 5 7000 सीरीज में भी आपको 7 नैनोमीटर दे रहा है और काफी में इन्होंने 5 नैनोमीटर लॉन्च कर दिया है, लेकिन इसके अंदर जो 7530U है ये 7 नैनोमीटर। और L3 की कैश की बात करेंगे तो 16 MB है। मेमोरी की बात करते हैं, 16 जीबी रैम आपको इसमें मिलती है, जो है LPDDR4, स्पीड है 4266 मेगाहर्ट्ज की। अब ये इनबिल्ट है या नहीं है काफी लोगों को पता चल गया होगा, काफी जिनको नहीं पता चला है हम laptop का बैक पैनल ओपन करेंगे, आपको दिखाएंगे कि रैम इंसुलेटेड है यानी इसमें सोल्डर्ड हुई हुई है या आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं। दोनों में से क्या है हमारे साथ बने रहिएगा। अभी हम laptop का बैक पैनल ओपन करेंगे तो आपको दिखाएंगे। डिस्क की बात करते हैं, इसके अंदर आपको 512 जीबी की एसएसडी मिलती है जेन 4 की, जिसकी कैपेसिटी आपको 477 जीबी मिलती है। जी हाँ, एक तो याद रखिएगा जेन 4 की एसएसडी है, काफी लोग स्किप कर देते हैं इसको, इसलिए मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ क्योंकि काफी कमेंट्स में हमारे पास आता है कि कौन से जेन है, 3 4, इसमें 4 जेन है। ग्राफिक्स AMD Radeon, देखिए जैसे कि आपको पता है जितने भी AMD के प्रोसेसर आते हैं सब में अपनी ग्राफिक्स मेमोरी होती है, डेडिकेटेड ग्राफिक्स मेमोरी, जो Intel में कभी भी नहीं मिली आज तक देखने को।
मोस्टली आपको 512 एमबी मिलते हैं, डेडिकेटेड जीपीयू मेमोरी 512 एमबी। ये भी याद रखिएगा, कोई एक्सटर्नल अलग से ग्राफिक्स की चिप नहीं होती है, क्योंकि मेरे एक व्यूअर ने मेरे से ये भी पूछा था कि देखिए जी ग्राफिक्स, डेडिकेटेड ग्राफिक्स होता है गेमिंग laptop में, तो उसमें एक अलग से फैन लगा होता है अलग से, लेकिन जिसमें आप दिखाते हैं हमें ये लाइट वेट में, इसमें अलग से फैन नहीं लगा होता ग्राफिक्स के लिए। तो मैं आपको बड़ा क्लियर कर दूं, इसमें डेडिकेटेड चिप अलग से नहीं होती, ये प्रोसेसर के अंदर ही आपकी डेडिकेटेड ग्राफिक्स मेमोरी होती है। इसमें शेयर भी होती है, शेयर करेंगे तो 7.7 जीबी और टोटल होता है 8.2 जीबी। तो ये आपकी बेटर होती है जो Intel के ग्राफिक्स आते हैं यूएचडी, जिनके अपने आप में कोई भी डेडिकेटेड मेमोरी नहीं होती।
और दोस्तों जो वॉइस अभी आप कॉन्फ़िगरेशन के समय सुन रहे थे वो वॉइस हमने इसी laptop के माइक से रिकॉर्ड करी थी इस माइक को टेस्ट करने के लिए। अगर हम स्क्रीन की बात करते हैं तो इसमें आपको 14 इंचेस की WUXGA panel आपको इसमें मिलता है, जिसका रेजोल्यूशन 1920 बाई 1200 आपको मिलेगा। IPS डिस्प्ले है, 300 nits के साथ है, Glossy डिस्प्ले आता है हमेशा Touch Screen पे, 45% NTSC, TÜV low blue light, glass screen होती है और Touch Screen के साथ आपको इस lenovo में, lenovo ने इस laptop में आपको स्क्रीन दी है। अगर हम कैमरे की बात करेंगे तो 1080p का फुल एचडी कैमरा मिलता है विद Privacy Shutter के साथ और डुअल एरे माइक्रोफोन के साथ आपको इसका वेबकैम मिलता है। अगर हम कीबोर्ड की बात करते हैं तो इसमें आपको फुल साइज 14 इंचेस का बैकलिट कीबोर्ड आपको इसके अंदर मिलेगा। तो दोस्तों समय आ गया है laptop का बैक पैनल ओपन करने का। चलिए बैक पैनल ओपन करते हैं और देखते हैं laptop में क्या क्या है। तो दोस्तों laptop का बैक पैनल हमने ओपन कर लिया है। देखिए अगर हम बात करें तो आपको फैन भी दिखाई देगा, लाइट वेट है, काफी बड़ा फैन है, काफी अच्छे हीट सिंक आपको इस पे दिखाई देंगे, क्योंकि जो AMD Ryzen 5 है 7000 सीरीज थोड़ा सा हैवी प्रोसेसर में काउंट होता है, इसीलिए उसकी कूलिंग के लिए आपको फैन थोड़ा बड़ा दिखाई देगा। हम एसएसडी की बात करेंगे तो यहाँ पे एसएसडी लगी हुई है पाँच सौ बारह जीबी की। अगर आप अपग्रेड करना चाहें तो वन टीबी तक कर सकते हैं, लेकिन जो एग्जिस्टिंग एसएसडी है उसको निकालना पड़ेगा। यहाँ पे रैम लगी हुई है, रैम चिप है बेसिकली, आप अपग्रेड नहीं कर सकते हो इस रैम को, इसलिए इसमें अगर सिक्सटीन जीबी है तो सिक्सटीन जीबी ही रहेगी। यहाँ आप देखेंगे वाईफाई है, वाईफाई हमारा 6 है और ब्लूटूथ 5.3। देखिए काफी बड़ी इसमें बैटरी है, जितना आपका मदरबोर्ड नहीं है उससे बड़ी बैटरी आपकी लगी हुई है। 52 वर्क आवर की आपको इसमें बैटरी मिलती है। अगर आप बैकअप की बात करेंगे तो छह से सात घंटे का नॉर्मली आपको इजीली बैकअप इसका मिल जाएगा। यहाँ पे दो स्पीकर आपको lenovo ने इस laptop में दिए हैं। अब अगर हम अपग्रेड की बात करें तो सिर्फ आप एसएसडी अपग्रेड कर सकते हैं 512 से वन टीबी, अदरवाइज इस laptop में आप कुछ भी अपग्रेड नहीं कर सकते। तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया lenovo का laptop ideapad Flex 5। जी हाँ, 14 इंचेस में हमने इसकी स्पेसिफिकेशन देख ली कि Ryzen 5 है, 7000 सीरीज है, सोलह जीबी रैम, पाँच सौ बारह जीबी एसएसडी। हमने एसएसडी भी देख ली, अपग्रेड नहीं हो सकती एसएसडी, सॉरी एसएसडी अपग्रेड हो सकती है लेकिन कोई एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं है। अगर जो आप अपग्रेड करना चाहेंगे तो जो करंटली 512 लगी हुई है हम उसी को निकाल के वन टीबी तक इसको अपग्रेड कर सकते हैं। रैम अपग्रेड नहीं हो सकती क्योंकि Soldered है, राइट। अगर हम, हम laptop की बात करें, देखिए 14 इंचेस में laptop है, लाइट वेट laptop है, फिंगरप्रिंट रीडर भी मिल जाता है आपको, और साथ में ये पेन भी मिलता है अगर आपको वर्किंग करनी हो करनी हो इसमें। 360 डिग्री मूवमेंट है 360 टर्न हो जाता है। अगर हम ये बात करें जिस रेंज में ये laptop आता है, lenovo ने इस laptop की रेंज अप्रॉक्सीमेटली 60,000 की रखी हुई है। अगर हम इसके कंपैरिजन में किसी भी कंपटीशन में जाएंगे तो कोई भी ब्रांड में इस कंपटीशन के इसके कंपटीशन में प्राइस नहीं है। अगर आप Ryzen 5 किसी में भी देखेंगे तो वो मोस्टली आपको touch and two in one के अंदर 70 की रेंज में ही मिलेगा और ये laptop lenovo आपको 60,000 की रेंज में दे रहा है। दो तीन हजार रुपए ऊपर नीचे देखिए हो सकते हैं, ये मैं आपको अप्रोक्सीमेटली रेट बता रहा हूं। अगर हम इसकी स्क्रीन भी देखेंगे, देखिए WUXGA panel आपको इसमें दिया है 300 nits के साथ, फिंगरप्रिंट है, बैकलिट कीबोर्ड है, मतलब ईच एंड एवरीथिंग आपको इसके अंदर मिल जाता है। लाइट वेट है, Touch Screen है और आपको साथ में इसके डिजिटल पेन भी मिल जाता है। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो आपका अगर यही रेंज है, Touch Screen देखनी है और आप i3 लेने की सोच रहे हो तो मैं आपको यही प्रेफर करूंगा कि आप i3 से बेटर है Ryzen 5 पे जाएं। वैसे तो मैं Ryzen 5 की जो स्पीड है मेरे को वो i5 से भी बेटर लगती है, लेकिन काफी लोग कहते हैं नहीं i5 ले हम, मतलब उस वो सेवेंटी फाइव, सेवेंटी थाउजेंड की रेंज में आ जाएगा अगर मैं इस कॉन्फ़िगरेशन पे जाऊं। लेकिन फिर भी आप ये कहोगे Ryzen 5 जो 60,000 की रेंज में, लेकिन मैं अगर आप प्रोसेसर को आप कंपेयर करके देखेंगे तो आपको हमेशा Ryzen 5 थोड़ा बेटर ही लगेगा। मार्केट में जो मिथ चलता रहता है कि हीट होता है, वो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। इसीलिए अगर आप इस रेंज के अंदर laptop देख रहे हैं और Touch Screen देख रहे हैं तो मैं आपको ये laptop जरूर प्रेफर करूंगा। और हाँ, ये भी याद रखिएगा, अगर आपकी Touch की रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप Touch बिल्कुल मत लीजिएगा, क्योंकि Touch Screen आने से एक आपके एक डेलिकेशन और एक्स्ट्रा हो जाता है कि बहुत डेलिकेट स्क्रीन होती है नॉर्मल लैपटॉप्स के थ्रू। जो नॉर्मल laptop हैं उनकी स्क्रीन के कंपेयर करेंगे तो इनकी काफी डेलिकेट भी होती है, और अगर बाई चांस डैमेज हो जाए और आपने एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन नहीं ले रखा तो आपको काफी एक्सपेंसिव भी पड़ती है। इसीलिए अगर आपका Touch का यूज नहीं है तो आप Touch बिल्कुल भी मत लीजिएगा। इस रेंज में आपको काफी अच्छे और laptop भी मिल जाएंगे। नॉर्मल आप लेने जाएंगे तो आपको Ryzen 7 भी मिल जाएगा। Lenovo इसके साथ आपको 1 ईयर की वारंटी देता है। अगर आपने अपग्रेड करानी हो तो आप अपग्रेड करा सकते हैं। जब भी आपको अपग्रेड कराना चाहें तो हमेशा उसी ब्रांड के से कराइएगा जिस ब्रांड का आप laptop ले रहे हैं। मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूं, मैं अभी भी यही कहूंगा, कभी भी आप अलग से मत जाइएगा। और आप जब भी Touch Screen ले रहे हो तो आप एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन जरूर लीजिएगा। एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन में आपकी कंप्लीट laptop कवर होता है, कहीं से भी डैमेज होगा तो lenovo आपको laptop को रिप्लेस करके देगा। और अगर आप दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली के आसपास रहते हैं और आप lenovo laptop लेने की सोच रहे हैं तो नीचे हमने कुछ नंबर्स ऑलरेडी दिए हुए हैं जिन पे आप कॉन्टेक्ट करके पता कर सकते हैं, आपको डेफिनेटली बेस्ट प्राइस मिल जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारा laptop Master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।